बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का। Welcome to electronic study YouTube channel. आप सभी को नमस्कार, आप सभी को प्रणाम है। यहाँ पर जी हाँ, बहुत ही कम समय, चार से पाँच मिनट का समय, और आपके बाल मनोविज्ञान के अगर हम सिद्धांतों के बारे में बात करें या बाल मनोविज्ञान के कौन-कौन से महत्वपूर्ण सिद्धांत हैं, तो चार से पाँच मिनट आप समय दीजिए और यहाँ पर लगभग 120 आपके हम सिद्धांत किन मनोवैज्ञानिकों के द्वारा दिए गए हैं उनके बारे में यहाँ पर हम बात करेंगे। बिना किसी देरी के अब हम इन चीज़ों को आगे बढ़ाते हैं और यहाँ पर देखते हैं सबसे पहले जो दिया हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है मनोविज्ञान के जनक के रूप में हम किसे जानते हैं। तो मनोविज्ञान के जनक में हमें कौन मिलेगा? विलियम जेम्स का नाम मिलेगा। आधुनिक मनोविज्ञान के जनक में भी इन्हीं का नाम आता है। प्राकार्यवाद संप्रदाय के जनक के रूप में कौन जाने जाते हैं? विलियम जेम्स ही जाने जाते हैं। और आत्म संप्रत्ति की अवधारणा जो है वो किसके द्वारा दी गई है, उसमें भी नाम विलियम जेम्स का ही आएगा। अगले क्वेश्चन में आपसे क्या कहते हैं पांच नंबर में कि शिक्षा, ध्यान दीजिएगा, कहते हैं शिक्षा मनोविज्ञान के जनक जो है वो कौन है, तो एडवर्ड ली थॉर्नडाइक का नाम आएगा। वहीं प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत भी जो है वो इन्हीं के द्वारा दिया गया है। इसे हम लोग प्रयत्न और भूल का सिद्धांत भी कहते हैं। ये भी चीज़ आपको याद रखने की ज़रूरत है। संयोजनवाद का सिद्धांत भी थॉर्नडाइक के द्वारा ही दिया गया है। उद्दीपन अनुक्रिया लिखा हुआ है अगर कहीं, जिसे हम लोग स्टिमुलस रेस्पॉन्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्टिमुलस रेस्पॉन्स थ्योरी, या जिसे हम एस आर थ्योरी के नाम से भी जानते हैं। तो इसमें नाम जो है वो किसका देखने को मिलेगा? थॉर्नडाइक का ही देखने को मिलेगा। ये चीज़ें हैं, यहाँ से आपका सवाल पक्का बनने वाला है, इतना याद रखिएगा जब हम यूपी टेट परीक्षा की बात करते हैं या किन्हीं टीईटी परीक्षाओं की आप बात कर लें। यहाँ से आगे हम अगर बात करें अगले क्वेश्चन में आपसे क्या कहते हैं, थोड़ा सा हम आगे बढ़ेंगे आपको लेकर के, और ये आपसे क्या कहते हैं, एक बार मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। ओके, स्क्रीनशॉट आ गया था। इसमें क्या लिखा हुआ है, अधिगम का बंध सिद्धांत जो है वो किसके द्वारा दिया गया है, तो थॉर्नडाइक के द्वारा दिया गया है। आपसे संबंधवाद के सिद्धांत के बारे में बोला है, उसमें भी नाम जो है वो थॉर्नडाइक का ही आएगा। जो एडवर्ड ली थॉर्नडाइक के जो सिद्धांत है, जो उनके नाम जो उनके नाम के साथ में जुड़े हुए हैं, तो प्रशिक्षण अंतरण का सर्वसम अवयव सिद्धांत, आप में से बहुत कम बच्चे होंगे जो इसको नाम ऐसे में सुने होंगे, ये भी आपको याद रखने की ज़रूरत है। संबंधवाद, अधिगम का बंध सिद्धांत, बहुखंड सिद्धांत, ये सारे के सारे सिद्धांत जो है वो थॉर्नडाइक के ही हैं। बिने साइमन बुद्धि परीक्षण के प्रतिपादक बिने साइमन है। बुद्धि परीक्षणों के जन्मदाता बिने को जाना जाता है। इन्होंने 1905 में इसके बारे में बताया था। एक खंड सिद्धांत बिने साइमन ने ही दिया। यहाँ पर या एक खंड सिद्धांत में केवल आप बिने का भी नाम लिख सकते हो। दो खंड और त्रिखंड, यानी कि द्विकारक और जब त्रिकारक सिद्धांतों की बात करते हैं तो उसमें नाम जो है वो स्पीयरमैन का आएगा। सामान्य और विशिष्ट तत्वों के सिद्धांत, यानी त्रिकारक सिद्धांत, सामान्य विशिष्ट की बात करें, जो दो कारक बोला ना मैंने, तो एक नॉर्मल फैक्टर होता है, एक जनरल फैक्टर होता है आपका नॉर्मल या जनरल, और दूसरा आपका स्पेशल फैक्टर होता है। तो उसी को इन्होंने सामान्य और विशिष्ट तत्वों के सिद्धांत के बारे में बोल दिया है। ये भी स्पीयरमैन मिलेंगे। बुद्धि का द्वय शक्ति सिद्धांत स्पीयरमैन का है। त्रिआयाम सिद्धांत गिलफोर्ड का है, जिसे हम three dimensional theory of intelligence बोलते हैं, और ऐसे में वहां पर विषय वस्तु, संक्रिया और उत्पाद मिलेगा। बुद्धि संरचना का सिद्धांत गिलफोर्ड का ही है। समूह खंड सिद्धांत बुद्धि का थर्स्टन ने दिया हुआ है।
वहीं पर युग्म तुलनात्मक निर्णय विधि के प्रतिपादक जो है वो थर्स्टन देखने को मिलेंगे। क्रमबद्ध अंतराल विधि के प्रतिपादक थर्स्टन, समदृष्टि अंतर्विधि के प्रतिपादक थर्स्टन और चेऊ का नाम लिखा है न्यादर्श और प्रतिदर्श। इसे हम लोग सैंपल, सैंपल बुद्धि का जो सैंपल प्रकार का सिद्धांत है वो थॉम्सन ने दिया है। पदानुक्रम यानी कि क्रमिक महत्व के सिद्धांत में बर्ट और बर्नन का नाम आएगा। तरल और ठोस बुद्धि कई बार आपके यूपी टेट में सीधे सीधे सवाल पूछा गया है तो कैटल महोदय के द्वारा ये दिया गया है। वहीं प्रतिकारक या विशेषक सिद्धांत के प्रतिपादक की बात की जाए तो कैटल महोदय ही हमें देखने को मिलेंगे। बुद्धि के का और खा के सिद्धांतों के बारे में बात की जाए तो हैब का नाम आएगा। इकाई सिद्धांत जो है वो किसका है आपका? स्टर्न और जॉनसन का नाम है। बुद्धि लब्धि ज्ञात करने के सूत्र के प्रतिपादक विलियम स्टर्न। बुद्धि लब्धि का सूत्र क्या है? मेंटल एज को आप क्रोनोलॉजिकल एज से डिवाइड कर देते हो इंटू हंड्रेड, यानी मानसिक आयु को वास्तविक आयु से अगर हम डिवाइड कर देते हैं इंटू हंड्रेड कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। संरचनावाद संप्रदाय के जनक में किसका नाम आता है? विलियम वुंट का। 1879 में अपने शिष्य कैटल के साथ में मिलकर के सबसे पहले बुद्धि के सिद्धांतों के बारे में इन्होंने ही जानकारी दी थी। बुद्धि के मापन के बारे में इन्होंने जानकारी दी थी। प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के जनक भी इन्हीं को कहा जाता है। विकासात्मक जब हम मनोविज्ञान की बात करते हैं, जीन पियाजे का नाम, वहीं संज्ञानात्मक विकास की बात की जाए तो वहां पर ही जीन विलियम फ्रिट्ज पियाजे का नाम आएगा। अच्छा, संज्ञान, संज्ञानात्मक की जगह अगर ज्ञानात्मक लिखा है, कंफ्यूज मत होइएगा, एक ही बात है। मूल प्रवृत्तियों के सिद्धांत के जन्मदाता, बच्चों में कौन सी चीज़ें देखने को मिलती है? फंडामेंटल इंस्टिंक्ट, मूल प्रवृत्ति, मैकडूगल का नाम मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। हार्मिक सिद्धांत मैकडूगल। मन मस्तिष्क का विज्ञान जो है वो किसको कहा? मनोविज्ञान को किसने कहा? तो पॉम्पोलॉजी का नाम आएगा। क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत की अगर हम बात करें, अभी हम बयालीस नंबर पर पहुंचे हैं तो इसमें स्किनर का नाम आएगा। सक्रिय अनुबंधन की बात कर ली जाए तो भी स्किनर का ही नाम देखने को मिलेगा। अनुकूलित अनुक्रिया में अब देखिए पावलोव का जो है सिद्धांत किन किन चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। शास्त्रीय अनुबंधन, अनुकूलित अनुक्रिया, इसमें संबंध हम जो है प्रत्यावर्तन की बात करते हैं या प्रतिस्थापक का सिद्धांत, ये सारे के सारे सिद्धांत जो है वो इवान पेट्रोविच पावलोव यानी कि ई वी पावलोव के द्वारा हमें दिया हुआ देखने को मिलेगा। इन्हें नोबेल पुरस्कार भी मिला था, ये भी याद रखिएगा। पावलोव का प्रयोग इन्होंने जो किया वो कुत्ते पर किया था। प्रबलन या पुनर्बलन का सिद्धांत हल का है। यहाँ पर व्यवस्थित व्यवहार का सिद्धांत हल का है। अब हल के कितने सिद्धांत हैं जरा उन्हें गौर करिएगा। सबसे बड़ी चीज़ है कि हमने इसमें उस तरीके से रखा है कि आप चीज़ों को बहुत अच्छे से समझ पाएँ जो इकट्ठे इनमें इन्होंने बताए हुए हैं। व्यवस्थित व्यवहार, सबलीकरण, संपोषक या अंतर्नोद यानी कि चालक जो सिद्धांत है वो किसके हैं, तो सी एल हल महोदय का नाम यहाँ से देखने को मिलेगा। अधिगम का यहाँ पर सूक्ष्म सिद्धांत कोहलर का है। कोहलर ये सारे के सारे आपके गेस्टाल्टवादी हैं जिन्हें समग्रवादियों के नाम से भी जानते हैं। सूझी अंतर्दृष्टि है आपका गेस्टाल्ट संप्रदाय जो है, उनमें कौन कौन लोग आएंगे, वुल्फगैंग कोहलर, वर्दीमर, कोफका, इन सभी का नाम आपको देखने को मिलेगा। कर्ट लेविन की बात कर लेते हैं।
कर्ट लेविन के सिद्धांतों में ये हैं आपके चार सिद्धांत, क्षेत्रीय तल रूप बोला है, समूह गतिशीलता बोला है और सामीप्य संबंधवाद बोला हुआ है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा, जब हम कर्ट लेविन की बात करते हैं, यहाँ पर चिन्ह अधिगम, चिन्ह अधिगम को लेकर के बात की जाए तो टॉलमैन का नाम आएगा। वहीं संभावना सिद्धांत में भी टॉलमैन का नाम हमें देखने को मिलने वाला है। वीडियो को आप बाकियों तक भी दोस्त ज़रूर पहुंचा दिया करें यहाँ पर, जिससे कि बाकियों तक भी इसकी पहुंच बनी रहे, वो भी अच्छे तरीके से वीडियो को जो है यहाँ पर इसको देख पाएँ, अच्छे तरीके से अपनी तैयारी कर पाएँ। हमारा टेलीग्राम चैनल इलेक्ट्रॉनिक स्टडी के नाम से है, वहाँ पर जुड़े रहेंगे तो सारी इंपॉर्टेंट PDF Files वहाँ पर हम भेज दिया करते हैं। कहते हैं आपसे वार्प का है जब हम भाषाई सिद्धांतों को लेकर के बात करते हैं। अच्छा, डेविड ऑसुबेल का नाम याद रखिएगा, जो कि अग्रिम संगठक प्रतिमान के प्रतिपादक के रूप में जाने जाते हैं। मनोविज्ञान के व्यवहारवादी संप्रदाय जो बिहेवियरिज्म को लेकर के बात करते हैं, उसमें जेबी वॉटसन का नाम आपको देखने को मिलेगा। ये जॉन लिखा हुआ है जो जोहान करके लिखा है, जोहान बी वाटसन, ठीक है। कहते हैं अधिगम या व्यवहार सिद्धांत के प्रतिपादक में हमें कौन मिलेगा, तो व्यवहार सिद्धांत के प्रतिपादक में अधिगम या व्यवहार सिद्धांत के प्रतिपादक में क्लार्क का नाम है। सामाजिक अधिगम सिद्धांत बंडूरा का है। पुनरावृत्ति का सिद्धांत स्टैनले हॉल का। अधिगम सोपान की आठ स्टेप्स बताए हैं आपके सुपर टेट में। ये सवाल सीधे सीधे पूछा गया था कि कितने स्टेप्स हैं, आठ स्टेप हैं। मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत एरिक एरिक्सन का है। वहीं प्रयोजना या योजना विधि की अगर हम बात करें तो उसके जन्मदाता हैं किलपैट्रिक। अधिगम मनोविज्ञान के जनक हर्बन हैविंग हर्स्ट, ये आपका जो लिखा हुआ है ना हर्बन हैविंग हर्स्ट लिखा हुआ है, ये इबिन घास करके लिख दिया है इन्होंने, हैविंग हर्स्ट, आपने नाम सुना होगा हैविंग हर्स्ट करके हम इसे लिखेंगे, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। आगे हम चलते हैं अधिगम अवस्थाओं के प्रतिपादक और संरचनात्मक अधिगम का सिद्धांत, इसमें जेरोम ब्रूनर का नाम देखने को मिलेगा। आपसे कहते हैं सामान्यीकरण का सिद्धांत, तो जेड महोदय हैं यहाँ पर, ठीक है। आगे कहते हैं आपसे शक्ति मनोविज्ञान के जनक वॉल्फ का नाम है बॉगले, ये बगले नहीं है, इट्स बॉगले। कहते हैं आपसे अधिगम अंतरण का मूल्यों के अभिज्ञान का सिद्धांत बॉगले का है। भाषा विकास नोआम चॉम्स्की का है या नॉम चॉम्स्की करके हम इन्हें बोल देते हैं। मांग पूर्ति, अब देखिए अब्राहम मैस्लो में आपने आवश्यकता पदानुक्रम पढ़ा है, नीड हायरार्की थ्योरी, लेकिन मांग पूर्ति करके पूछ लिया तो बहुत कम होंगे बच्चे जो आप जानते होंगे, तो आज जान गए होंगे कि अब्राहम मैस्लो का नाम आएगा। स्व यथार्थीकरण अभिप्रेरणा का सिद्धांत अब्राहम मैस्लो का ही है। आत्मज्ञान के सिद्धांत में भी इन्हीं का नाम आएगा। अभिप्रेरणा, उपलब्धि अभिप्रेरणा मैक्लीलैंड करके हैं। प्रोत्साहन का सिद्धांत बोल्स और कॉफमैन का है। शील गुण विशेषक सिद्धांत के प्रतिपादक मैलपोर्ट का नाम आएगा। इनको याद रखने का यह एक तरीका है, लिख लिख कर पढ़िए, एक दो बार पढ़ेंगे सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। व्यक्तित्व मापन की बात की जाए तो मुरे का है। कथानक बोध परीक्षण जब आप हम थीमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट की बात करते हैं, टी ए टी आपने सुना होगा, ऐसे में आप समझ रहे हो चाइल्ड अपरसेप्शन टेस्ट, उन्हीं के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण मॉर्गन मुरे, बाल अंतर्बोध ये आपका वही है child perception test Leopold Bellocq. और जब हम सोनिया सॉरेल बेलॉक की बात करते हैं तो इसमें दो लोग हैं आपके, इसमें एक ही लिखा हुआ है। इंक ब्लॉट टेस्ट के कौन है? रोशा स्याही धब्बा परीक्षण की जब हम बात करते हैं तो रोशा स्याही धब्बा परीक्षण के प्रतिपादक में हरमन रोशा का नाम आएगा। चूँकि आपके सिद्धांत और जो भी हैं वो आपके 120 हैं तो इसमें समय लग गया लगभग 10 से 12 मिनट। हमने आपसे कहा कि व्यवहार परीक्षण विधि के प्रतिपादक में हार्ट शन का हार्टशॉन का नाम आएगा, वही वाक्य पूर्ति परीक्षण एक छूट गया है आपका, इसमें आपका पाइन और टेंडलर का नाम आता है। किंडरगार्टन फ्रॉबेल का है, खेल विधि फ्रॉबेल की है, मनोविश्लेषण सिगमंड फ्रायड या फ्रॉयड, स्वप्न विश्लेषण करके भी नाम इनका ही देखने को मिलेगा। प्रोजेक्ट विधि में विलियम हेनरी किलपैट्रिक हैं। मापनी भेदक विधि के प्रतिपादक एडवर्ड्स और किलपैट्रिक का नाम लिखा हुआ है। डाल्टन विधि के जन्मदाता पार्कहर्स्ट, ये इसमें क्या है, मिस हेलन पार्कहर्स्ट करके इनका नाम मिलेगा। मैरिया मॉन्टेसरी विधि, जी हाँ, मॉन्टेसरी विधि के जन्मदाता डेक्रॉली में जो है वो ओविड डेक्रॉली का नाम आएगा। विनेटिका कार्लटन बाशबर्न का है। वहीं यहीं पर देखिए लिखा हुआ ह्यूरिस्टिक की अगर हम बात करें तो एच ई आर्मस्ट्रॉन्ग का नाम आता है। समाज विधि में मोरेनो का नाम है। योग निर्धारण में लिकर्ट, और वही स्केलोग्राम की बात की जाए यहाँ पे तो गटमैन का नाम हमें देखने को मिलेगा। विभेद शाब्दिक विधि के प्रतिपादक ऑसगुड, स्वतंत्र शब्द साहचर्य परीक्षण फ्रांसिस गॉल्टन का है। वहीं स्टैफोर्ड बिने स्केल परीक्षण की बात करें तो टर्मन का मिलेगा। पोर्टियस भूल भुलैया परीक्षण के प्रतिपादक पोर्टियस ही हैं यहाँ पे। आगे चलते हैं, यहाँ पर वेस्लर वैल्यू बुद्धि परीक्षण वो डी वेस्लर का है। वही आर्मी अल्फा परीक्षण जो है वो ओटिस महोदय का मिलेगा। आर्मी अल्फा और बीटा में जो है वो भी वही उन्हीं का नाम आएगा। हिंदुस्तानी बिने क्रिया परीक्षण के प्रतिपादक में राइस महोदय का नाम आता है, जिन्होंने 1922 में यहाँ पर इसके बारे में चर्चा की थी। ठीक है, 1905 में बिने का था, 1922 में राइस का था। प्राथमिक वर्गीकरण परीक्षण के प्रतिपादक जो है वो जे मनरो मुनरो करके आप बोलोगे। बाल अपराध विज्ञान के जनक में सीजर लैम्ब्रोसो का नाम आता है। आपसे कहते हैं वंश सूत्र नियम के प्रतिपादक में ग्रेगर मेंडल का नाम है। ब्रेल लिपि के जन्मदाता लुई ब्रेल, 4 जनवरी को ब्रेल दिवस मनाते हो आप। 6 डॉट्स पर बात करते हो उभरे हुए बिंदुओं पर। साहचर्य सिद्धांत के प्रतिपादक में अलेक्जेंडर का नाम है। कहते हैं लिखने संबंधी जो चीज़ें हैं वो आपकी किससे रिलेट करेंगी? सीखना सिद्धांत से हरलो हैं। शरीर रचना सिद्धांत शेल्डन, और व्यक्तित्व मापन की अगर हम बात करें तो गोल्डस्टीन का नाम हमें देखने को मिलेगा। तो ये थे आपको एक आपके 120 सिद्धांत, लगभग यहाँ पर आपका 12 मिनट का समय लगा। उम्मीद आशा है कि आप ये 12 मिनट अगर सही तरीके से वीडियो को आप अगर देखे होंगे तो इन सारे सिद्धांतों को आपने एक साथ में कहीं ना कहीं पढ़ लिया होगा। रट लो इसे, जो भी कर पाओ कर लो, यहाँ से सवाल आपका पक्का है कि एक मिलने वाला ज़रूर है। लाइक और शेयर तो बनता है दोस्त, ऐसे में चैनल को सब्सक्राइब किए रहिए जो पहली बार यहाँ पर इस चैनल पर पधारे हैं। मिलते हैं आपसे एक और वीडियो में जल्दी ही। Thanks for watching.